नमस्कार, मैं Jayanti आप सभी को स्वागत करती हूँ मेरे चैनल Gardening विथ Jayanti को। दोस्तों, क्या आप भी मेरे तरह छत पर बागवानी करते हैं? अगर करते हैं, आप अपनी मिट्टी को हर साल कैसे रिचार्ज करते हैं? रिचार्ज के मतलब यहाँ पुराने और यूज मिट्टी को फिर से कैसे उपजाऊ बनाते हैं। एक साल यूज करने के बाद मिट्टी में से न्यूट्रिएंट्स ख़त्म हो जाता है। अगर बिना रिचार्ज करते हुए फिर से इसमें पौधे लगाएंगे तो मनचाहा रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो मिट्टी को हर साल रिचार्ज करना बहुत ज़रूरी है। आप देख सकते हैं मिट्टी को रिचार्ज करने के बाद पौधे में कितने सारे कैप्सिकम हुए हैं। और ये लाल लाल टमाटोज़ को देखिए, मिट्टी में से पौधे न्यूट्रिएंट्स लेकर बढ़ते हैं, फूलते हैं और फलते हैं। अगर मिट्टी ठीक रहेगा, मनचाहा वेजिटेबल्स, फ्रूट्स और फ्लावर्स मिलता रहेगा। आइए देखते हैं मिट्टी को रिचार्ज करने के लिए मैं इसमें क्या-क्या मिलाती हूँ। ये है कोकोपीट। कोकोपीट को मिट्टी में मिलाने से मिट्टी में नमी बनी रहती है और मिट्टी ढीला और हवादार बनता है। प्लांट को बोनमील से फास्फोरस, कैल्शियम और नाइट्रोजन मिलता है। किचन वेस्ट कंपोस्ट मिलाने से सॉइल क्वालिटी में इम्प्रूवमेंट होता है। लीफ मोल्ड मिट्टी को हवादार बनाने के साथ-साथ मिट्टी की गुणवत्ता में सुधार लाता है। नीम केक पाउडर एक ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर है जो मिट्टी को हानिकारक कीटों से सुरक्षित रखता है। वर्मी कंपोस्ट और काउडंग कंपोस्ट पौधों के लिए सबसे अच्छा न्यूट्रिशन से भरपूर खाद है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं एक 10 इंच गमले के मिट्टी को रिचार्ज करने के लिए कितना खाद मिलाना चाहिए। 10 इंच गमले के मिट्टी में 2 मुट्ठी काउडंग कंपोस्ट, 1 मुट्ठी किचन वेस्ट कंपोस्ट, 2 मुट्ठी कोकोपीट, 2 मुट्ठी लीफ मोल्ड, 1 चम्मच बोनमील और 1 चम्मच नीम केक पाउडर को मिलाकर मिट्टी को रिचार्ज कर सकते हैं। आप देख रहे हैं मैंने सारे सीजनल फ्लावर्स और वेजिटेबल्स के कंटेनर से मिट्टी निकालकर पहले उसको साफ किया और एक दिन धूप में रख दिया। बाद में पहले बताए हुए सारे न्यूट्रिएंट्स को अच्छी तरह से मिट्टी में मिला दिया है।
सारे मिट्टी को इकट्ठे करके ब्लैक पॉलीथीन में सात दिन के लिए ढक दिया है। सात दिन के बाद मिट्टी फुली रिचार्ज हो गया है और कंटेनर में भरने के लिए रेडी हो गया है। दोस्तों, ये है ड्राई लीव्स। जब मैं गमले में मिट्टी भरती हूँ, नीचे का एक लेयर ड्राई लीव्स से भरती हूँ। तो आइए भरते हैं गमले में रिचार्ज मिट्टी। छत बागवानी के लिए मैं प्लास्टिक का ये कंटेनर ज़्यादा पसंद करती हूँ क्योंकि ये लाइट वेट के साथ साथ स्ट्रॉन्ग भी है और सस्ता भी है। आप देख रहे हैं प्लास्टिक कंटेनर के जाली को मैं पॉलीथीन से किस तरह कवर कर रही हूँ। दोस्तों, ये जो पॉलीथीन है ये एक साल तक लास्टिंग करता है। अगले साल मिट्टी को रिचार्ज भी करना है और नया पॉलीथीन भी डालना है। आप देख रहे हैं ड्राई लीव्स का एक मोटा लेयर नीचे डाल दिया है। अब मिट्टी भरेंगे। मिट्टी भर गया है। इसमें थोड़ा पानी डाल के गीला करके दो तीन दिन के लिए ऐसे ही रख देंगे। इस तरह मैंने सारे कंटेनर में मिट्टी भर के रख दिया है। दो तीन दिन के बाद इसमें पौधे लगेंगे। ये है कंक्रीट बॉक्स। इसमें से भी सारे मिट्टी निकल कर रिचार्ज किया है और आप देख रहे हैं किस तरह मैंने होल को कवर किया है। पहला लेयर ड्राई लीव्स का है।
और बाद में मिट्टी से भर दिया है। दो तीन दिन में सारे कंटेनर में पौधे लगेंगे। इस तरह पौधे लगाने से पौधों का ग्रोथ बहुत अच्छे से होता है और पौधे फूलों और फलों से भर जाते हैं। दोस्तों, कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर अच्छा लगा है तो मेरा वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों और रिलेटिव्स में शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे और एक नई वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, हैप्पी Gardening.